हमें बताया गया है कि प्योरिटन टाइम्स में एक विच हुआ करती थी, जिसे रात के टाइम समंदर में डुबोकर मार दिया गया था और कहा जाता है कि उसके बच्चों को उससे बहुत दूर कर दिया गया। तो एक दिन वो तुम्हारे बच्चे लेने के लिए उठेगी। उसके बाद हम एक लेडी सारा को फ्लोरिडा के सिटी जैक्सन विले के कोस्ट गार्ड में देखते हैं, जिसे उसकी दो बेटियों के साथ बोट के मलबे पर तैरते हुए रेस्क्यू किया गया था। फिर उसे पुलिस कस्टडी में ले लिया जाता है, जहाँ पर एक डिटेक्टिव क्लार्कसन सारा से इंटेरोगेट करती है और उसके पूछने पर बताती है कि तुम्हारी बेटियाँ बिल्कुल ठीक हैं। फिर डिटेक्टिव पूछती है कि तुम्हारे साथ क्या हुआ था, तुम वहाँ पर ऐसे तैरते हुए कैसे पहुँची? तो सारा कहती है कि ईवल को रहने के लिए कोई बॉडी चाहिए होती है और हमारे केस में वो बॉडी एक बोट थी। वो क्लेम करती है कि जो कुछ बोट पर हुआ वो आप लोग यकीन नहीं करेंगे, लेकिन क्लार्कसन कहती है कि तुम बताओ क्या हुआ, तो सारा उसे बताती है। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि चार मंथ्स पहले कोस्ट गार्ड को सवाना के करीब एक पुरानी अबैंडन्ड सेल बोट मिली थी और उस बोट का नाम मैरी था। मार्लिन और उसकी टीम अंदर जाकर बोट को इन्वेस्टिगेट करते हैं। उन्हें एक कैबिन से आवाज आती है और उसे खोलने पर कोई चीज अंदर से निकलती है। सारा का हस्बैंड डेविड एक टूरिस्ट फेरी पर कैप्टन की जॉब करता था। वो अपने दोस्त माइक के साथ बोट यार्ड जाता है, जहां पर किसी बोट की नीलामी होने वाली थी। वहां डेविड को मैरी नजर आती है। उसे वो बहुत पसंद आती है और वो जज्बाती होकर उसे खरीद लेता है। फिर वो सारा और अपनी बेटियों लिंडसे और मैरी को बोट दिखाने के लिए वहां बुलाता है। सारा उसके इस फैसले से ज्यादा खुश नहीं थी। डेविड उसे बताता है कि मैं अपनी बोट खरीदना चाहता था, सारी जिंदगी मैं जॉब नहीं करना चाहता, हम इसे ठीक करके फैमिली क्रूजर बनाएंगे। लेकिन वो कहती है कि इसे ठीक करने पर बहुत ज्यादा पैसे लग जाएंगे। तो डेविड उससे सॉरी करता है कि मुझे पहले तुमसे पूछ लेना चाहिए था, मगर मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता कि पता नहीं क्यों इसे देखते ही मैं इसको छोड़ नहीं सका। तो फिर सारा मान जाती है, जिस पर डेविड खुश हो जाता है। अगले दिन वो लोग माइक और टॉमी के साथ मिलकर उस शिप को रेनोवेट करते हैं। टॉमी डेविड के अंडर काम करता था और लिंडसे का बॉयफ्रेंड था। फिर वो लोग वाइन की बोतल तोड़कर बोट को लॉन्च करते हैं। रात को वो लोग पार्टी कर रहे होते हैं तो डेविड कहता है कि हम सुबह इस शिप पर बरमूदा जाएंगे। डेविड का पुराना बॉस जे उसे रोकने की कोशिश करता है और कहता है कि बरमूदा जाना सेफ नहीं है और ये शिप तो हॉन्टेड लगती है, इसके पिछले ऑनर्स का भी कुछ पता नहीं है कि वो लोग बीच समंदर में कहाँ गायब हो गए। लेकिन डेविड उसकी बात नहीं मानता। उसके बाद शिप के आगे फोटो लेते हुए टॉमी को शिप में ब्राइट फ्लैश निकलता हुआ नजर आता है। वो डर जाता है लेकिन फिर उसे इग्नोर कर देता है। फिर मैरी को सुलाते हुए सारा को विजन आता है कि उसकी जगह जली हुई बॉडी रखी हुई है। वो डर जाती है और अचानक उसकी आंख खुलती है तो सुबह हो चुकी थी। फिर वो लोग माइक और टॉमी के साथ बरमूदा के लिए निकलते हैं। मैरी हर वक्त ड्राइंग्स बनाती रहती थी। लिंडसे जे की बात को लेकर थोड़ा परेशान थी। वो इस बारे में सारा से पूछती है लेकिन वो उसे तसल्ली दे देती है कि ऐसा कुछ नहीं है। उसके बाद सारा मैरी को देखने जाती है तो उसके कैबिन में उसे एक अजीब सी ड्राइंग मिलती है जिस पर कोई वियर्ड सी लेडी बनी हुई थी।
रात को सोते हुए डेविड को भी एक औरत का विजन आता है, जिससे डरकर वो उठता है। तो उसे फील होता है कि बोट चल रही है। वो ऊपर डेक पर जाकर देखता है तो वहाँ टॉमी होता है। डेविड पूछता है कि तुमने लंगर क्यों खोल दिया? तो टॉमी कहता है कि वो चाहती थी हम चलते रहें और फिर उसके टर्न करने पर वो लोग देखते हैं कि उसने खुद को स्टैब किया हुआ है। अचानक से वो डेविड पर भी अटैक करने लगता है, मगर डेविड खुद को बचा लेता है। अगली सुबह वो लोग करीबी साहिल एबेको आइलैंड्स पर उसे छोड़ देते हैं। सारा को उसके लिए बुरा लग रहा था, मगर डेविड कहता है कि हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। वो पोजेस लग रहा था और वो दोनों डिसाइड करते हैं कि इस बात को बाकी सबसे सीक्रेट रखना है, जिस वजह से लिंडसे उनसे नाराज़ होती है, क्योंकि वो टॉमी के बगैर वहाँ नहीं रहना चाहती थी। उधर क्लार्कसन को सारा की बातों पर यकीन नहीं आ रहा होता और वो उससे कहती है कि मैं थोड़ी देर बाद दोबारा पूछूँगी और सही बात बताना, वरना मैं तुम्हें मर्डर समझूँगी। अगले सीन में बोट के अंदर सारा को अपने पीछे से कोई बच्चा गुजरता हुआ नज़र आता है। वो समझती है मैरी है। उसके पीछे वो उस छोटे वाले कैबिन तक जाती है। वहाँ पाँव के निशान होते हैं और अंदर जाने पर दरवाज़ा बंद हो जाता है और लाइटर की रोशनी में सारा को वहाँ कोई औरत नज़र आती है। वो बहुत डर जाती है, लेकिन तभी लाइट ऑन हो जाती है और डेविड दरवाज़ा खोल देता है। वो जाकर देखती है तो लिंडसे और मैरी सो रही होती हैं और डेविड कहता है कि सब तुम्हारा वहम है। अगली सुबह सारा पोल पर इंटरनेट डिवाइस सेट कर रही होती है। तभी लिंडसे को नेक पर किसी का हाथ फील होता है। वो समझती है मैरी है, मगर मैरी वहाँ नहीं होती। उसके बाद डेविड को खबर मिलती है कि टॉमी ने हॉस्पिटल में सुसाइड कर ली है, जिस पर वो और सारा बहुत सैड होते हैं। अगले सीन में मैरी कहती है कि मेरी दोस्त लेडी के लिए डिनर क्यों नहीं बनाया? तो लिंडसे बताती है कि इसने अपनी कोई इमेजिनरी दोस्त बना रखी है और ये सारी रात उससे बातें करती रहती है। फिर वो मैरी को मना करती है तो वो उसके मुँह पर ग्लास मार देती है, जिस पर मॉम और डैड उसे डांटते हैं और डेविड को उसके कैबिन में से एक हैंगमैन की ड्राइंग मिलती है। उसके बाद रात को सारा वॉशरूम जाती है तो कोई दरवाज़ा खोलने की कोशिश करता है और फिर बाहर आने पर उसे पाँव के निशान नज़र आते हैं, जिनके पीछे चलते चलते वो ऊपर डेक पर चली जाती है। वहाँ उसे अपना नाम सुनाई देता है। उस पर कोई अटैक करता है, मगर माइक उसे बचा लेता है। इस सबसे सारा बहुत डर जाती है और डेविड से कहती है कि यहाँ पर कुछ ईवल है, हमें वापस चलना चाहिए, मगर वो उसकी बात पर यकीन नहीं करता और कहता है कि हम वापस जाना भी चाहें तो अब नहीं जा सकते। सारा बोलती है कि ये शिप कर्स्ड है, मगर डेविड इस बात पर गुस्सा करता है और उससे लड़कर ऊपर चला जाता है। अगले सीन में सारा को ख्वाब आता है कि मैरी अपने कैबिन से अचानक गायब हो जाती है और वहाँ सारा का कोई गला दबाने की कोशिश करता है। वो डर कर उठ जाती है, तभी मैरी उसके पास अपना टूटा हुआ दांत लेकर आती है और कहती है कि उस लेडी ने इसे निकालने में मेरी मदद की, मगर वो लोग उसकी बात को सीरियस नहीं लेते। डेविड कहता है कि हम कल तक हैमिल्टन पहुँच जाएँगे। उस रात सारा और डेविड दोनों अलग अलग उस शिप की हिस्ट्री पर रिसर्च करते हैं और उन्हें पता चलता है कि इस बोट के सारे पिछले ओनर्स इसी तरह के ट्रिप्स में गायब हो गए थे।
और वो सब लोग एक ही तरफ जा रहे थे। वहाँ पर उस विच के बारे में भी लिखा हुआ था, जिससे पता चलता है कि वो बोट पोजेस्ड है और विच की स्पिरिट समंदर में डूबने के बाद से दूसरों के बच्चों को अपना बनाने की कोशिश कर रही है। अब उनकी शिप बरमूदा में एंटर हो चुकी थी। ये सब जानकर डेविड डेक पर जाकर माइक को वापसी की पोजीशन लेने का कहता है और खुद नीचे सारा के पास जाता है। सारा उसे वो एविडेंसेस दिखाकर कहती है कि जे ठीक कह रहा था, हमें यहाँ बरमूदा की तरफ नहीं आना चाहिए था। वो विच सबको मार देती है और हमें भी मार देगी। डेविड कहता है कि मैंने ये बोट हम सबके फ्यूचर के लिए ली थी और मैं चाहता था कि हम अच्छा फैमिली टाइम स्पेंड करें। दोनों में फिर से लड़ाई होती है। क्लार्कसन कहती है कि अगर ये सब सच था तो तुम लोग वापस क्यों नहीं आ गए या उस बोट से उतर क्यों नहीं गए? तो सारा कहती है कि वो विच हमें ऐसा नहीं करने दे रही थी। उसके बाद डेविड सारा को बताता है कि मुझे भी इस बोट पर कुछ गड़बड़ लग रही थी और अब हम वापस जाएंगे। तभी लिंडसे आकर बताती है कि मैरी को कुछ हो गया है। वो लोग उसे देखने जाते हैं और डेविड ऊपर माइक को बुलाने जाता है, मगर वहाँ उसे कुछ अजीब लगता है और तभी माइक उस पर अटैक कर देता है क्योंकि वो भी विच के कंट्रोल में आ गया था। लेकिन तभी सारा आकर उसे बचा लेती है और माइक के सर पर कुछ मारकर उसे बेहोश कर देती है और डेविड उसे एक कैबिन में बंद कर देता है। अगले दिन वो लोग देखते हैं कि सेल्स तबाह कर दिए गए हैं, शिप्स की गैस भी निकल चुकी है और सैटेलाइट्स फोन भी फेंक दिए गए हैं। फिर डेविड माइक से बात करने जाता है तो वो बिल्कुल भी होश में नहीं होता। वो कहता है जैसा विच कहती है वैसा ही करो, हम सब मरेंगे, तुम्हारी हर चीज उस विच की है, तुम सबको उसके हवाले कर दो, तुम कुछ भी कर लो बच नहीं सकोगे। डेविड अपनी फ्लेयर गन लोड करके रखता है। फिर उसे ऊपर से आवाज आती है तो वो चेक करने जाता है। उधर लिंडसे को टॉमी की स्पिरिट नजर आती है। डेविड को पानी में किसी का साया नजर आता है और लिंडसे टॉमी के पीछे ऊपर पहुंच जाती है और टॉमी उससे सुसाइड के लिए कहता है। वो गले में रस्सी डालकर कूदने ही वाली होती है कि डेविड आकर उसे बचा लेता है। उधर माइक को भी कोई दरवाजा खोलकर बाहर निकाल देता है और वो पीछे से आकर डेविड पर अटैक करके उसे बेहोश कर देता है। उसके बाद वो सारा के पीछे जाता है। जब सारा की आंख खुलती है तो वो बंधी होती है और बहुत तेज बारिश हो रही थी। बोट तूफान में फंसी हुई थी। वो देखती है कि माइक ने डेविड को नीचे फेंक दिया है। सेम वो उसके साथ भी करता है, मगर वो किसी तरह अपने हाथ खोल लेती है और बचकर ऊपर आ जाती है। वो माइक पर अटैक करती है मगर वो बच जाता है और उसे मारने ही वाला होता है कि तभी पीछे से डेविड आकर उसे हारपून गन से मार देता है। उसके बाद वो बोट चलाने लगता है और सारा नीचे जाकर लिंडसे और मैरी को ढूंढने लगती है। वो डेविड की फ्लेयर गन भी उठा लेती है। उसे छोटे वाले कैबिन से उनकी आवाजें आती हैं तो वो उन्हें वहां से निकाल कर खोलती है। फिर वो उन्हें लाइफ जैकेट्स देकर बोट से नीचे पानी में उतार देती है। उधर विच डेविड पर अटैक करके उसे मार देती है। सारा उसके पास जाती है तो विच उस पर भी अटैक करने लगती है, मगर सारा उसे फ्लेयर गन से शूट कर देती है और वो शॉट सिलेंडर को भी लगती है जिससे फिश एक्सप्लोड हो जाती है। सारा बताती है कि उसके बाद मैं शिप से उड़कर बाहर गिरी। मैंने अपनी बेटियों को ढूंढने की कोशिश की मगर नहीं ढूंढ सकी। मैंने विच को तबाह कर दिया और अब वो मेरी बेटियों को कभी नहीं ले जा सकेगी। मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। क्लार्कसन इस सब के बाद यही कंक्लूड करती है कि सारा ने ही मर्डर किए हैं और इसे कोई साइकिक प्रॉब्लम है।
उसके बाद एक पुलिस वाला सारा को दूसरे रूम में ले जाता है। पीछे वो सिक्योरिटी कैमरा का फुटेज चेक करती है तो उसे सारा की जगह विच नज़र आती है। मतलब उस विच ने सारा को पोजेस कर लिया था। तभी गोली चलने की आवाज़ आती है और वो देखती है कि सारा पुलिसमैन को मारकर खिड़की का शीशा तोड़ के भाग गई है और पुलिस स्टेशन के बाहर भी तूफ़ान होता है, जिस तरह बोट पर आया था। और इसके साथ ही ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।